हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे बात करते हैं bitcoin के बारे में। एंड bitcoin के अंदर आज बाउंस है कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। मे बी शायद अगर आपका आ, कोई ट्रेड यहाँ पे ओपन होगा तो डेफिनेटली चालू हुआ होगा। लास्ट टाइम का जो फॉलिंग वेज है उसको मार्केट ने रिस्पेक्ट थोड़ा सा कर लिया है, तो हम कह सकते हैं कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मार्केट थोड़ा नीचे विक मारेगा ब्लू लाइन तक, वो इस टाइम पे नहीं हो पाया। तो क्या ये एक प्रॉपर पंप है, क्या हमें मार्केट ऊपर जाता हुआ मिलने वाला है? तो इसका जवाब बेसिकली मैं आपको संडे की लाइव वीडियो से ऑलरेडी दे चुका था, जहाँ पे मैंने आपको दो सिनेरियोज प्ले आउट करते हुए बताए थे कि मार्केट के लिए जो अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल है वो है 49,500 के आसपास का। ये लेवल जब तक ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं हो जाता प्रॉपर तरीके से, हम bitcoin को ये नहीं मान सकते कि bitcoin यहाँ से अप ट्रेंड की तरफ मूव करेगा। लेकिन अभी क्योंकि यहाँ पे प्राइस ने इस कह सकते हैं फॉलिंग वेज को ब्रेक करा है, तो करंटली अगर ये फॉलिंग वेज अभी करंटली यहाँ पे 47,700 पे स्टेबिलिटी देता है, तो हम कह सकते हैं कि शॉर्ट टर्म में जो मार्केट है वो आपका 52,000 से लेकर अप्रॉक्स अप्रॉक्स 55,000 तक यहाँ पे जा सकता है। देन फिर हमें क्रैश मिलता है या फिर वहाँ से और ज़्यादा प्राइसेस बढ़ते हैं, ये उस पोजीशन पे हम कंसिडर यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन इस चीज़ को अभी हम बिल्कुल भी आ, कह सकते हैं कि एकदम प्रॉपर नहीं मान सकते, क्योंकि यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है लेकिन वॉल्यूम स्टिल नहीं आया है और ये कंसर्न का विषय यहाँ पे रहने वाला है। तो मैं जब तक मार्केट इस वाले लेवल को ब्रीच नहीं कर लेता, जैसे मैं आपको लास्ट वीडियो से बता रहा हूँ, तो तब तक हम लोग थोड़ा सा कॉशियस रहेंगे bitcoin के ऊपर। छोटे मोटे जो पंप्स हैं डेफिनेटली हमें देखने को मिलेंगे, क्योंकि प्राइस गिरता है तो प्राइस के अंदर बाउंस बैक ऑब्वियसली मार्केट देता ही देता है। और इसके साथ हम लोग बात करते हैं ई एम ए रिबन के बारे में। तो यहाँ पे इसको ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, तो फाइनली जो चार घंटे का हम लोग सोच रहे थे, हालांकि इसने पिछली बार ब्रेक करके वापस फेक आउट करा था, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि सारे रिबन्स भी क्रॉस होने चाहिए ब्लू के ऊपर, तब जाके हम कह सकते हैं कि मार्केट अप ट्रेंड की तरफ यहाँ पे बढ़ रहा है। लेकिन एक पॉजिटिव खबर है आप सभी लोगों के लिए, वो ये है कि अगर आप bitcoin को थोड़े से बड़े स्केल पे देखने की कोशिश करते हैं, तो मैं एक बार दूसरा चार्ट खोल लेता हूँ bitcoin का। हम लोग आ जाते हैं bitcoin के इस वाले चार्ट पे, इसको एक बार नहीं रिमूव नहीं करते। ये आई थिंक मैंने पिछले किसी थंबनेल के अंदर यूज़ करा होगा, तो उसमें मैंने आपको, हाँ मैंने आपको शायद संडे की लाइव में ही बताया था यहाँ पर कि हमें एक हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न देखने को मिल रहा है। लेकिन उसके साथ एक और इंटरेस्टिंग पैटर्न आज जो मुझे यहाँ पे देखने को मिला था, अगर आप यहाँ से ट्रायंगल को लेते हैं ये वाले पॉइंट से, तो यहाँ पे आपको समझ आएगा कि bitcoin ने कहीं ना कहीं इस पोजीशन पे एक फॉलिंग वेज को फॉर्म करा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये बेसिकली मैंने टेलीग्राम के अंदर भी शेयर कर दिया था, तो अगर आप टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं है तो जाके ज्वाइन हो सकते हैं। और यहाँ पर जिस हम लोग डाउन चैनल की बात कर रहे थे आरएसआई के अंदर, वो भी फाइनली ब्रेक हो चुका है। तो मैंने कल आपको बताया था कि अगर हम फोर्टी के नीचे हैं तो हम बेयरिश रहेंगे। अब फोर्टी के ऊपर क्योंकि हम आ चुके हैं तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट थोड़ा साइडवेज या फिर थोड़ा सा शॉर्ट टर्म अप ट्रेंड को कंसिडर यहाँ पे कर सकता है। हालांकि इसका ब्रेकआउट अभी तक हुआ नहीं है, आप चाहें तो ये ट्रायंगल को यूज़ कर सकते हैं, नहीं करना हो तो आप यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन को लगा सकते हैं, जिसके अकॉर्डिंग अभी हमें ब्रेकआउट देखने को नहीं मिला है। लेकिन जो शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट आपको यहाँ पे मिल रहा है, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी यहाँ पे बात करी है, आप उसके ऊपर फोकस कर सकते हैं bitcoin के अंदर, जो कि आपको एक बेटर डील दे यहाँ पे देने वाला है। लेकिन उसमें भी मैं आपको बता चुका हूँ कि लगभग forty nine thousand 500 ब्रेक होना एसेंशियल है, वो ब्रेक नहीं होगा तो bitcoin में इशू क्रिएट रहने वाला है। बाकी आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, कल ही मैंने आपको लगा के बताया था। और मैकडी में फाइनली जाके आज वॉल्यूम हमें देखने को मिला हिस्टोग्राम में, तो आप कह सकते हैं कि अगर इतने बड़े बड़े हिस्टोग्राम्स बनना स्टार्ट होते हैं तो bitcoin में कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म पंप देखने को मिल सकता है, जिसमें आप पहला टारगेट 52,000 और दूसरा टारगेट 55,000 तक लेके यहाँ पे फिर चल सकते हैं। बाकी अगर आप भी इसी तरह डिटेल में सीखना चाहते हैं TECHNICAL ANALYSIS को कैसे एंट्री करना है, कैसे एग्जिट्स करना है, कैसे प्रॉपर मनी मैनेजमेंट करना है, तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं मेरे इस TECHNICAL ANALYSIS course के अंदर, जहाँ पे कि हम इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं और केवल क्रिप्टो के नहीं बल्कि फॉरेक्स, कमोडिटी स्टॉक यानी कि सभी के सभी चार्ट्स को भी रीड करना यहाँ पे हम सीख सकते हैं। इसके अधिक जानकारी के लिए आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस email ID pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे इस Telegram ID at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। चलिए वापस आते हैं bitcoin के चार्ट के ऊपर। यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग bitcoin के सीएमई चार्ट। इसमें कोई खास चेंजेस अभी नहीं है एंड अभी तो ट्यूसडे हुआ है तो लगभग 3-4 दिन है इसके चार्ट को क्लोज आउट होने के लिए। यहाँ पे बात करते हैं bitcoin की डोमिनेंस, तो डोमिनेंस में ज़्यादा कुछ खास चेंजेस नहीं हुए, मुश्किल से 1% का मोमेंटम आया है। तो यहाँ पे भी आप चीज़ों को कंफर्म नहीं कह सकते हैं क्योंकि डोमिनेंस के अंदर भी हमें सेंटर पॉइंट तक जाने के लिए एटलीस्ट 42 के परसेंट को ब्रेक करना इसेंशियल यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं हम लोग अल्टकॉइन की डोमिनेंस के बारे में। तो ये थोड़ी सी गिरी है, ऑब्वियसली bitcoin की डोमिनेंस बढ़ी थी तो यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉप देखने को मिला है, पर जैसे मैंने आपको बताया कि 15% तक हमें इशू नहीं है, 15% तक अगर अल्टकॉइन की डोमिनेंस होल्ड करती है देन इट्स वेरी गुड, वहाँ पे फिर हम लोग मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन 15% जिस दिन भी ब्रेक होगा उस दिन अल्टकॉइन से एग्जिट होना ही बेटर यहाँ पे फिर होगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं इथीरियम के बारे में। तो इथीरियम ने भी थोड़ा सा टर्न अराउंड करने की कोशिश करी है, हालाँकि रेजिस्टेंस स्टिल बहुत बड़ा है 4000 से 4200, और जो कल मैंने आपको ई एम ए रेजिस्टेंस दिखाया था वो भी आप यहाँ पे डायरेक्टली चेक कर पाएंगे ई एम ए रिबन का, और इसी पॉइंट के ऊपर हिट करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है, या तो जो प्राइजेस हैं या यानी कि जो हमारी कैंडल्स हैं वो सारी की सारी ई एम ए के ऊपर आ जाएँ, जैसे कि लास्ट टाइम इसको ब्रेक करके आई थी, तो ये आपको एक हेल्दी मोमेंटम अप ट्रेंड में देगा, नहीं तो स्टिल प्राइजेस यहाँ से रिजेक्शन फेस कर सकती हैं। तो अभी हम लोग एकदम से पूरा बुलिश नहीं होंगे मार्केट पे, छोटे मोटे पंप्स आ रहे हैं लेकिन उसको एकदम कैलकुलेट करेंगे कि मार्केट वहाँ से जा सकता है नहीं जा सकता है एक दो दिन के अंदर, देन फिर हम लोग सोचेंगे कि बुलिश मार्केट पे होना चाहिए या नहीं। लेकिन जब तक ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं होगा हमें इथेरियम पे बियरिश ही रहना चाहिए। भले इथेरियम थोड़ा मोमेंटम दे दें तो शॉर्ट टर्म में जो आप ट्रेड कर रहे हैं उससे बेनिफिट आप यहाँ पे ले सकते हैं। इसमें भी कोई खास वॉल्यूम आया नहीं है। आरएसआई में आपको एक अच्छी चीज़ देखने को ये मिल रही है कि मार्केट इसको ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है ट्रेंड लाइन को, तो शॉर्ट टर्म अप ट्रेंड आ सकता है। एंड मैकडी में भी यहाँ पर हमें एक कह सकते हैं हिस्टोग्राम आता हुआ मिला है पॉजिटिव साइड में, और नीचे से आता है तो थोड़ा सा मार्केट मोमेंटम अप साइड में यहाँ पे हो सकता है। फिर भी अगर आप चीज़ों पर फोकस करना चाहें तो यहाँ पर आप एक पेनेंट ड्रॉ कर सकते हैं, छोटा सा पेनेंट है जिसने ऊपर ब्रेक करने की कोशिश करी है, बट मुझे इस रेजिस्टेंस के ऊपर प्राइस चाहिए तब जाके हम आ, कह सकते हैं कि मार्केट थोड़ा सा और क्लियर आपको देखने को मिलेगा। इसमें आप एक चीज़ और डिज़ाइन कर सकते हैं, वो है यहाँ पे चैनल, बट ये इतना परफेक्ट नहीं है तो इसको अभी हम छोड़ देते हैं। थोड़ा सा एक दो दिन का डेटा जैसे ही आता है फिर हम कैलकुलेट करेंगे कि मार्केट यहाँ पे क्या दिखाने वाला है। इथेरियम के दूसरे वाले चार्ट में हमें कुछ खास यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। इसको अगर मैं रिमूव कर भी देता हूँ तो मैक्सिमम आप यहाँ से एक सपोर्ट बना सकते हैं और यहाँ से एक लेवल, तो इसके अकॉर्डिंग तो आपको भी फॉलिंग वेज जैसा ही पैटर्न मिलेगा, जैसा कि लास्ट टाइम आप यहाँ पे देख सकते हैं इस पॉइंट पे हमें देखने को मिला था इथेरियम के अंदर। और अगर ये प्रॉपर्ली ब्रेकआउट कर लेता है bitcoin के साथ साथ, तो जितना मोमेंटम लास्ट टाइम हमें मिला था अप्रॉक्स 45 वो मिल सकता है। तो 45% के अकॉर्डिंग मार्केट 5800 को टेस्ट कर पाएगा, यानी कि नए ETH को क्रिएट फिर कर सकता है। लेकिन अभी हमें रेजिस्टेंस को बिल्कुल भी नहीं भूलना है, जो मैं आपको बता चुका हूँ। तो पहले रेजिस्टेंस क्लियर होने देंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि इथेरियम में क्या करना है। बाकी जिनको डिप बाय करना है उनके लिए तो अपॉर्चुनिटीज़ हमेशा बनी रहेंगी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं हम लोग लाइट कॉइन के बारे में। तो लाइट कॉइन में हम कह सकते हैं कि कल का जो सपोर्ट है वो बेसिकली ब्रेक नहीं हुआ है। एक्सपेक्टेशन यही थी कि मार्केट इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा, लेकिन अभी भी जो लाइट कॉइन है वो पूरा की पूरा साइडवेज के अंदर यहाँ पे लगा हुआ है। तो अभी जब तक आपका लाइट कॉइन एटलीस्ट 158 डॉलर को ब्रेक नहीं कर देता, मैं इसको भी थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ इस पूरे पोर्शन को, तब तक हम थोड़ा सा कॉशियस रहेंगे, क्योंकि पिछली बार भी यहाँ से रिजेक्शन हुआ है, तो हो सकता है यहाँ से भी हमें फिर से रिजेक्शन देखने को मिले। एक बार अगर ये मार्केट यहाँ इसको क्लियर कर लेता है यहाँ से और मार्केट यहाँ पे होल्ड करता है, देन आप बुलिश हो सकते हैं। देन फिर आपको शॉर्ट टर्म के जो टारगेट्स हैं वो बुल साइड के शिफ्ट यहाँ पे फिर हो जाएंगे। इसी तरीके से चेन लिंक की भी बात करें तो चेन लिंक फिलहाल में थोड़ा सा रुका हुआ है, अभी तक तो ब्रेक नहीं हुआ है, लेकिन अपर एरिया ट्वेंटी डॉलर के आसपास हमें देखने को मिलता है, जिसका ब्रेक होना इसेंशियल है। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करते हैं बीएनबी के बारे में। तो बीएनबी फाइनली फिर से बच गया हम कह सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे डाउट हो रहा है क्योंकि बार बार मार्केट बहुत ज़्यादा एक ही लेवल को हिट करने की कोशिश कर रहा है, और आप यहाँ पे वही फॉलिंग वेज वाला जो कॉन्सेप्ट है फिर से यूज़ चाहें तो आप कर सकते हैं। तो इस पोजीशन पे आपको एक फॉलिंग वेज देखने को मिलेगा, यानी कि अगर अभी आप शॉर्ट टर्म में इसका ब्रेकआउट एक्सपेक्ट करते हैं तो मैं कहूँगा कि यहाँ पे आपके पास एक रेजिस्टेंस लेवल है जो अप्रॉक्स 546 है। ये रेजिस्टेंस लेवल अगर ब्रेक होता है बीएनबी में तो आप ये कह सकते हैं कि मार्केट यहाँ से शॉर्ट टर्म में एटलीस्ट 650 डॉलर को टेस्ट कर सकता है। नहीं तो फिर ध्यान रखें ये रेजिस्टेंस अगर मार्केट फिर से रिजेक्शन देगा तो इस बार सपोर्ट के टूटने के चांसेस यहाँ पे थोड़े से बढ़ जाएंगे। तो इसके ब्रेकआउट के बाद ही प्रॉपरली जाएं। अभी से एंट्री ले सकते हैं, बट अभी एंट्री लेने में लगभग पाँच परसेंट का रिस्क है। इतना अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं कर सकते हैं तो एक बार आप यहाँ पे 544 या 543 डॉलर को ब्रेक होने के बाद सेटल होने का वेट यहाँ पे फिर कर सकते हैं। बाकी इसमें कोई खास अभी चेंजेस नहीं है। कल जो आपको मैंने बताया था वही है कि अगर 500 डॉलर ब्रेक होता है देन यहाँ पे 430 डॉलर तक मार्केट नीचे की तरफ मोमेंटम फिर कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एक्सआरपी के बारे में। एंड एक्सआरपी ने अच्छा खासा पंप वापस से लिया, जो कल मैंने आपको लेवल बताया था उसको बेसिकली मार्केट होल्ड कर गया है। पता नहीं यहाँ से हमने कल इसको ड्रॉ करा था कि नहीं, बट ये वाला एक सपोर्टिव लेवल था जिसके ऊपर मार्केट होल्ड करके वापस ऊपर गया, लेकिन स्टिल पॉइंट नाइन का रेजिस्टेंस यहाँ पे फेस करने को मिल रहा है। पॉइंट नाइन के ऊपर जाता है वापस होल्ड करेगा, देन आप टारगेट वन डॉलर का रख सकते हो। लेकिन अगर कोई भी रिजेक्शन होता है तो पहला टारगेट पॉइंट एट फोर और दूसरा टारगेट सेवेंटी एट के आसपास हम शॉर्ट का फिर लेके यहाँ पे चलने वाले हैं। नेक्स्ट वन की बात करते हैं तो ये है NEO.
एंड नियो में जो हमें हेड एंड शोल्डर की एक्सपेक्टेशन थी वो थोड़ी नीचे थी। मार्केट फेक आउट करके वापस ऊपर गया है, लेकिन अभी भी जो सेंटर लाइन है ट्वेंटी सिक्स डॉलर की वो यहाँ पे ब्रेक नहीं हुई है, तो इसको ब्रेक होना इसेंशियल यहाँ पे रहेगा। और अगर आप इसको हेड एंड शोल्डर की तरह नहीं देखते हैं तो यहाँ पे आप एक ट्रेंड लाइन को यूज़ कर सकते हैं और ट्रेंड लाइन का जब भी ब्रेकआउट हमें मिलेगा देन फिर आप एक लॉन्ग पोजिशन में जा पाएंगे, तो वो भी ट्वेंटी सिक्स के आसपास है। तो मैं कहूँगा कि थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। नियो का चार्ट इतना बेटर नहीं लग रहा है, लेकिन हाँ अगर bitcoin अपर मोमेंटम देता है तो नियो के अंदर भी आपको फॉर्मेशन कल तक देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं डॉट के बारे में। डॉट से बहुत अच्छी उम्मीद थी कि एटलीस्ट ट्वेंटी डॉलर तक मार्केट गिरेगा। फिलहाल में डॉट बुलिश नहीं है, ये मैं अभी भी क्लियर कर दूं, क्योंकि डॉट को बुलिश होने के लिए एटलीस्ट ट्वेंटी सेवन डॉलर को ब्रेक करना बहुत इसेंशियल है। और अभी करंटली ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सेवन ये जो पूरा लेवल है ये एक हैवी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। आई थिंक ये मैंने आपको कल भी बताया होगा कि मार्केट अगर डॉट का ऊपर आ भी जाता है तो चांसेस हैं कि मार्केट ऐसे रिजेक्शन फेस कर सकता है। तो थोड़ा सा वेट करके देखिए, क्योंकि अगर हम डॉट को दो या तीन डॉलर महंगा भी ले लेंगे तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर यहाँ से हमारे पास ऑप्शन है कि डॉट नीचे मिल सकता है तो हम उसके ऊपर ज़्यादा फोकस यहाँ पे फिर करने वाले हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं बिटकॉइन कैश के बारे में। तो इसका डिसेंडिंग ट्रायंगल अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ है। डिसेंडिंग ट्रायंगल का मेन मोटिव यही होता है कि मार्केट नीचे की तरफ फॉल करता है, लेकिन करंटली यहाँ पे कोई भी हमें सिनेरियो अभी देखने को नहीं मिला। सपोर्ट आप कह सकते हैं कि स्टिल जो है इंटैक्ट है, उसमें चेंजेस नहीं हुए। तो यहाँ पे अगर आप कोई भी बुलिश सिनेरियो देखते हैं तो मैं यही कहूँगा कि आप एटलीस्ट थोड़ा सा वेट करें यहाँ पे फोर फोर्टी सिक्स डॉलर के ब्रेक होने का, क्योंकि ये ब्रेक नहीं होता है तो ट्रेंड लाइन और जो आपका अपर रेजिस्टेंस बॉक्स है वो प्राइसेस को नीचे की तरफ पुश यहाँ पे फिर कर सकता है। नेक्स्ट कॉइन के बारे में बात करते हैं तो ये है हमारे पास सोल। सोल में मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पर एक राइजिंग चैनल है जिसका ब्रेकआउट हुआ, मार्केट वापस ऊपर आया है। तो जो यहाँ पे 183 का लेवल है ये स्टिल रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो अभी जब तक इसको क्लियर नहीं करता मार्केट, हमें थोड़ा सा कॉशियस रहना होगा। और ये पूरा लेवल हम बहुत पुराने टाइम से ही ड्रॉ करे हुए हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये लेवल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिसके ऊपर मार्केट जाता है सोल का देन बुलिश है, नहीं जाता है तो आपको क्रैशेस देखने को भी यहाँ पे फिर मिल सकते हैं। एंड लास्ट कॉइन की यहाँ पे बात करते हैं कार्डेनो। कार्डेनो में बेसिकली हम एक्सपेक्ट यही कर रहे थे सपोर्ट यहाँ पे ब्रेक हो जाता, लेकिन अभी वापस से मार्केट थोड़ा बाउंस कर चुका है, तो आपको लगभग फाइव परसेंट का मोमेंटम मिला है। बट कल जैसे मैंने आपको रेजिस्टेंस लेवल बताई दिया वन पॉइंट टू नाइन से वन पॉइंट थ्री के आसपास है, और ये अगर ब्रेक नहीं होगा तो कहीं ना कहीं इशू यहाँ पे क्रिएट होने वाला है। तो आप कह सकते हैं कि प्राइसेस कहीं ना कहीं डिक्लाइन करेंगे। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं मार्केट साइडवेज से किस तरह निकलता है। और इसमें भी आपको वही डिसेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन मिल रहा है। तो डिसेंडिंग ट्रायंगल के 70 टू 75 परसेंट चांसेस यही होते हैं कि वो नीचे की तरफ ब्रेक हो, लेकिन अगर इसका अपर रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक हो जाता है 1.3 का, देन आप फिर बुलिश हो सकते हैं। चार्ट को हम, अ, जो भी फॉर्मेशन है उनको रिमूव करके नए तरीके से फिर काउंट यहाँ पे फिर कर पाएंगे। तो ये थे दोस्तों सारे के सारे कॉइन जो कि हमने कवर करें। अब चलते हैं सबसे पहले अपने IDO के ऊपर। आज का दोस्तों जो IDO है बेसिकली वो यहाँ पे आ रहा है कम्युनितास की तरफ से। कम्युनितास आपको एक प्लेटफॉर्म देखने को मिल जाता है जहाँ पे क्या पॉलीगन चेन के ऊपर, वैसे तो मल्टीपल चेन्स को सपोर्ट करता है, लेकिन अभी जो आइडियोज हो रहे हैं वो पॉलीगन चेन के ऊपर हमें देखने को मिल रहे हैं। इनके पुराने आइडियोज ने अच्छा परफॉर्म करा है एंड अभी करंटली जो मैं IDO देखने को मिल रहा है वो है मैनरियम का, जिसकी प्राइवेट और पब्लिक सेल्स बेसिकली यहाँ पे आ चुकी हैं। तो इसकी जो प्राइवेट सेल है वो 22 दिसंबर को है और पब्लिक सेल 23 दिसंबर को हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है, जिसमें कि आप नीचे इसके दोनों ही पूल्स को देख सकते हैं। अगर इसकी वेबसाइट की बात करें तो ये basically play to earn game है, जहाँ पे कि आप लॉन्च कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं और अर्न कर सकते हैं इस गेम के अंदर। अभी बाकी सारी चीज़ें आने वाली हैं और एडवांटेज वही है, प्ले टू अर्न करेंगे, टूर्नामेंट्स आप रख सकते हैं, आप लॉन्च कर सकते हैं अपना गेम और उसके अंदर भी अर्निंग यहाँ पे कर पाएंगे। इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी पे देखें तो स्टेकिंग है, होल्ड टू अर्न है, डी इन्फ्लेशनरी टोकन है, तो ट्वेंटी परसेंट जो भी प्रॉफिट होगा वो बायबैक करा जाएगा वन परसेंट डेली के यहाँ पे हिसाब से। गवर्नेंस टोकन और रेफर सिस्टम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। रोड मैप को आप डेफिनेटली चेक कर सकते हैं किस तरीके से गेम डेवलप होगा, क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। एंड ऑफिशियल पार्टनर्स में आप यहाँ पे सभी देख पाएंगे, जहाँ पे कि कॉम्युनितास इनका एक ऑफिशियल पार्टनर हमें देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि कैसे आप कॉम्युनितास के अंदर यहाँ पे लॉन्च पैड में पार्टिसिपेट कर पाएंगे और क्या-क्या कंडीशंस आपको देखने को मिलने वाली है। तो सबसे पहले आपको आ जाना है कॉम्युनितास की वेबसाइट के ऊपर। इनकी जितनी भी लिंक्स हैं वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएंगी। और यहाँ पे आने के बाद आपको लॉन्च पैड के ऊपर क्लिक करना है, जहाँ पे कि आप जब नीचे आएंगे तो आपको अपकमिंग, एक्टिव और एंडेड सारे पूल्स देखने को मिल जाएंगे। अपकमिंग में ऑलरेडी मैं आपको प्रोजेक्ट यहाँ पे बता चुका हूँ। और इसमें आने के लिए यहाँ पर आपको स्टेकिंग करना होगा, तो स्टेक कॉम टू पार्टिसिपेट पे आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा, जहाँ पे कि आप कॉम के वर्जन वन और वर्जन टू के अंदर स्टेकिंग को कर सकते हैं। फिलहाल में वर्जन वन यहाँ पे एंड हो गया है, तो आप वर्जन टू के अंदर जैसे ही एंटर आएंगे तो यहाँ पे आप स्टेकिंग को कर पाएंगे, जहाँ पे कि मिनिमम स्टेकिंग का जो क्राइटेरिया है वो हंड्रेड कॉम टोकन का होने वाला है। और अगर आप यहाँ पे थ्री थाउजेंड कॉम टोकन तक स्टेक कर सकते हैं तो वो भी आपको एक वेल डन चीज़ देखने को मिल जाती है। तो अगर हम इसके प्राइसेस की यहाँ पे बात करें तो हंड्रेड कॉम टोकन ऑलरेडी एक डॉलर के आसपास होते हैं और अगर आप थ्री थाउजेंड कॉम टोकन्स को यहाँ पे देखते हो तो लगभग ट्वेंटी एट डॉलर यानी कि एक सस्ता ही इन्वेस्टमेंट हम इसको यहाँ पे कह सकते हैं। एक चीज़ का और ध्यान रखें कि यहाँ पर आपको how to participate in IDO भी दिया हुआ है, तो आप डायरेक्टली जब यहाँ पे स्टेकिंग के लिए आते हैं तो यहाँ पे आप सारी इन्फॉर्मेशन ग्रैब भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है कि आपको कॉम टोकन को सबसे पहले स्टेक करना है पूल के अंदर और उसके बाद आप थर्टी डे, सिक्सटी डे या नाइन्टी डे के पीरियड को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। प्लस जितने भी कॉम टोकन आप स्टेक करेंगे, क्योंकि बहुत बार सवाल आता है कि कितने टोकन हम IDO में लेने वाले हैं, तो यहाँ पे जो आई के ओ होगा बेसिकली उसमें आपको अपने टोम टोकन यहाँ पे डालने होंगे। उसमें जो टोटल कॉम टोकन स्टेक होंगे वर्जन वन और वर्जन टू के अंदर, उस पर आपको हंड्रेड परसेंट का डिवाइड कर देना है। तो इससे आपका जो आ, कह सकते हैं वैल्यूएशन है कि कितने टोकन्स आपको मिल सकते हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। प्लस इसको यहाँ पे आई के ओ यानी कि इनिशियल कम्युनिटी ऑफरिंग यहाँ पे कहा जाता है, तो ये आपको देखने को मिलता है। और इसमें एक चीज़ का ध्यान रखें कि अलोकेशन आपको तभी मिलेगा जब आप कॉम को स्टेक करेंगे। अगर आप कॉम को स्टेक नहीं करते तो आप किसी भी अलोकेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। और इस चीज़ का ध्यान रखें कि रजिस्ट्रेशन पीरियड एंड होने के बाद अगर आप स्टेकिंग करेंगे तो आपको कोई भी यहाँ पे बेनिफिट नहीं होगा, आप इसके अंदर एलिजिबल नहीं होंगे। इवन that जैसे मैंने बताया कि यहाँ पर आपको अलग अलग ब्लॉकचेन्स मिल जाती हैं जैसे Polygon, B S C, Ethereum, Solana, लेकिन अभी करंटली जितने भी आईडीओज हो रहे हैं वो सारे के सारे यहाँ पे पॉलीगन चेन पे हो रहे हैं, जिसके अंदर आपको यू एस डी सी होना कंपलसरी है। तो अगर आप अपने मेटामास्क से पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि आपके पास पॉलीगन चेन यहाँ पे अवेलेबल हो और इस चेन के अंदर आप USDC token को यहाँ पे रख सकते हैं। अगर नहीं पता कैसे लाना है तो डायरेक्ट मैटिक टोकन को यहाँ पे ला सकते हैं और यहाँ पे आप स्वैप कर सकते हैं फिर जाकर मैटिक टोकन को डायरेक्टली USDC token के लिए। और यहाँ पे ऐड करने के बाद आपको जो भी टोकन है वो देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएंगे। और इतना करने के बाद आप डायरेक्टली किसी भी लॉन्च पूल में जा सकते हैं और इनके अंदर पार्टिसिपेट फिर यहाँ पे कर पाएंगे। लेकिन सबसे पहला प्रोसेस होता है स्टेकिंग का, तो उस चीज़ को बिल्कुल भी, अ, इग्नोर ना करें, क्योंकि जब आप स्टेक यहाँ पे करेंगे तो आपका बैलेंस, आपके स्टेकिंग अमाउंट, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखा देगा, जिससे कि आपका स्टेटस भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो अभी जो यहाँ पे प्रोजेक्ट आ रहा है वो है Manarium, जो कि हमें बाईस और तेईस दिसंबर को देखने को मिलने वाला है। और इसकी बाकी जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको इसी पेज पे देखने को मिल जानी है, जहाँ पे कि आपको बूस्टर वन, बूस्टर टू के अंदर पार्टिसिपेशन मिलेगा। और एक और पार्टिसिपेशन राउंड है एफ सी एफ एस, यानी कि first come first serve round. तो अगर आप इसमें भी पार्टिसिपेट करना चाहें तो यहाँ पे कर सकते हैं। आपको बाकी की जो इन्फॉर्मेशन है वो भी इसी जगह पे देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो I hope आपको ये आइडिया पसंद आया होगा। कम्युनितास आपको एक तरीके से टायरलेस इकोसिस्टम यहाँ पे देखने को मिलता है, जहाँ पे कि आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो जितनी भी लिंक्स हैं वो सारी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, जहाँ पे कि जाके आप चेकआउट यहाँ पे फिर कर सकते हैं। तो अब चलते हैं अपनी सीधे न्यूज़ के ऊपर। सबसे पहले दोस्तों पे न्यूज़ आ रही है, अ, Jack Dorsey की तरफ से, जहाँ पे कि उनसे किसी ने पूछा था कि क्या bitcoin जो है वो यहाँ पे रिप्लेस कर सकता है डॉलर को, और Jack Dorsey का यहाँ पे जो जवाब था कि हाँ बिल्कुल, जो bitcoin है वो इसको यहाँ पे रिप्लेस करेगा। बेसिकली उनका पूछना था कि कौन सा क्रिप्टो करेगा फिर क्रिप्टो कर सकता है, तो उनका कहना है कि यस, bitcoin के अंदर ये पोटेंशियल है कि वो इसको यहाँ पर रिप्लेस कर सकता है। और हम सभी जानते हैं कि आने वाले टाइम में जिस तरह इन्फ्लेशन ग्रो करेगा, कोविड के बाद जितने ज़्यादा नोट प्रिंट हुए हैं, सारी चीज़ें हुई हैं, वो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स को बहुत बुरे स्केल पे हर्ट करने वाला है। एंड इकोनॉमिक्स का जो डेप्थ है उसको भी सेटल डाउन करने के लिए एक इंटरनेशनल मॉनेटरी पेमेंट सिस्टम हमें चाहिए, जो आज के टाइम पे तो bitcoin से बेटर हमें कोई और देखने को वहाँ पे नहीं मिलता है। तो चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं कि आने वाले टाइम में bitcoin या इथेरियम में से कोई भी एक करेंसी हमें as a monetary system base यहाँ पे देखने को मिल सकती है। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है टेरा की तरफ से। टेरा आपको नहीं पता हो तो एक ब्लॉकचेन है और बेसिकली यहाँ पे जो बाइनेंस स्मार्ट चेन थी उसको भी इन्होंने पीछे कर दिया टीवीएल के मामले में और सेकंड नंबर पे आ चुकी है। सबसे पहले पे आती है इथेरियम और अब यहाँ पे आ रही है टेरा ब्लॉकचेन, जिसके तेरह प्रोजेक्ट में 18.2 बिलियन का इन्वेस्टमेंट बेसिकली यहाँ पे हुआ है। और अगर हम बीएससी की बात करें तो उसमें 16.5 बिलियन है, तो बीएससी अब बेसिकली तीसरे नंबर पे शिफ्ट यहाँ पे हो गई है। लेकिन एक और चीज़ बताता हूँ कि यहाँ पे 20 घंटे पहले इन्होंने एक ट्वीट करा था जहाँ पे कि लिखा था good morning T N S dot U S T hodlers, इनके लिए एक बिग अनाउंसमेंट यहाँ पे आने वाला है। अभी तक तो अनाउंसमेंट नहीं आया है, मैंने कल टेलीग्राम में भी अपडेट कर दिया था, लेकिन इसका एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया था जहाँ पे कि एक एयर ड्रॉप हमें देखने को मिल सकता है, जैसे कि ई एन एस टोकन में मिला था, क्योंकि ये भी एक उसी तरीके की सर्विस है। तो मैं भी शायद ये जब तक वीडियो लाइव हो या फिर वीडियो लाइव होने के बाद हमें चीज़ देखने को मिल जाए तो आप इनके ट्विटर अकाउंट को फॉलो करते रहना कि जो भी यू एस टी होल्डर्स हैं, यानी कि जो इनकी एन एफ टी है जिसको आप डोमेन यहाँ पे कह सकते हो, वो जो भी होल्डर्स हैं उनके लिए कुछ ना कुछ आने वाला है। और अगर ये एयर ड्रॉप अनाउंस होता है तो डेफिनेटली मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिससे आपको अपडेट मिल ही जाएगी, और नहीं भी तो आप फॉलो कर सकते हो, देखो कि वहाँ पर क्या मिलता है अगर आपने उस टाइम पार्टिसिपेट किया होगा। लगभग बीस डॉलर लगे थे हमारे उस टाइम पर, लेकिन अगर कुछ मिल जाएगा तो वेल एंड गुड, नहीं भी मिलता है तो कोई बात नहीं, देखते हैं क्या अनाउंसमेंट निकल के यहाँ पर आती है।
अगली दोस्तों पे खबर आ रही है बेसिकली bitcoin के प्रीवियस आठ साइकिल की तरफ से, आठ साइकिल यानी कि अप डाउन सारा कैलकुलेट करके, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो मंथ का मोमेंटम है वो कुछ अलग नहीं है। और अगर हम लोग ध्यान से देखें तो पिछले तेरह साल में आखिरी के जो दो महीने वो इसी तरीके के यहाँ पे रहते हैं। हालांकि ये चीज़ मुझे सही नहीं लगी क्योंकि चार्ट्स में हमने बहुत सारी अलग चीज़ें देखी हैं। नवंबर दिसंबर मंथ कहीं ना कहीं बुलिश रहते हैं, लेकिन इस टाइम पे bitcoin के प्राइसेस ने इतना मोमेंटम नहीं दिया है, तो मे बी या तो साइकिल थोड़ी सी लंबी है या फिर हो सकता है कि साइकिल में हमें थोड़े चेंजेस देखने को वहाँ पे मिल रहे हैं। तो अब ये सारी चीज़ें तो हमें इस बुल रन के खत्म होने पर ही पता पड़ पाएंगी। हाँ, यहाँ पे देखते हैं कि फिर हमें क्या क्या अपडेट्स देखने को मिलते हैं और सारी अपडेट आपको चैनल पर यहाँ पे मिलने ही वाली है। आज की दोस्तों आखिरी खबर की यहाँ पे बात करें तो यार ये इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, अब इन न्यूज़ेस का बेसिकली मैं क्या बोलूँ, तो अब यहाँ पे जो न्यूज़ आई है वो आई है कि जो एक वाइडर कंसल्टेशन है वो बेसिकली यहाँ पे करा जाएगा before the finalisation of a crypto bill. तो बेसिकली गवर्नमेंट का यहाँ पे ये मानना है कि थोड़ा सा मतलब बिल को लेकर इनको यहाँ पे डिस्कशन करना चाहिए और ऐसा यहाँ पे रिपोर्ट करा गया कि जो गवर्नमेंट है वो ये प्लान करे कि वो एडिशनल चेंजेस इसमें कर सकती है cryptocurrency बिल में, जो कि हमारी एफ एम ने यहाँ पे ऑलरेडी बताया हुआ है, और यहाँ पे बिल के अंदर रिवर्क करने की ज़रूरत है। तो ये चीज़ तो हमें पहले से पता है, न्यूज़ आर्टिकल पता नहीं क्यों बार बार इसको उछाल रहे हैं। कल न्यूज़ आई थी कि नहीं उसको अगर कुछ भी होता है तो ब्लॉक कर देंगे, आज आप न्यूज़ को यहाँ पे देख सकते हो। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि न्यूज़ पे इतना ट्रस्ट मत करो, जो न्यूज़ काम की है उसको आप ले सकते हो, जो न्यूज़ काम की नहीं है उसको एकदम साइड करो। जिस दिन बिल आना होगा उस दिन पार्लियामेंट में आएगा, अप्रूवल होगा, आप सभी के सामने होगा और जितनी क्रिप्टो कम्युनिटी है उन सभी के सामने वो चीज़ यहाँ पे होने वाली है। तो इनमें कोई भी चेंजेस नहीं होने और विंटर सेशन में अब ये बिल नहीं आया है तो बजट सेशन में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, बट अगर उस टाइम भी फाइनलाइज नहीं हुआ तो हो सकता है कि हमें थोड़ा सा डिले और देखने को बिल में यहाँ पे मिले। तो एंजॉय करो आप जो भी ट्रेडिंग कर रहे हो और आपका ट्रेडिंग करने का जो काम है आप अपने प्रोसेस में यहाँ पे लगे रहिए। अब दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं कराए तो देरी ना करें, उन सभी के साथ शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से डेली अपडेटेड यहाँ पे रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को सब्सक्राइब करिए, साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.